नमस्कार, मैं आपका मित्र सर्वमित्र। मसला है हरियाणा की सरकारी नौकरियों की भर्ती में जो फर्जीवाड़ा हुआ, जो गड़बड़ी हुई कुछ दिन पहले ही और करोड़ों रुपए बरामद हुए, उस मसले को लेकर हरियाणा सरकार घिर गई। दरअसल विधानसभा का सेशन चल रहा है और विधानसभा के अंदर विपक्ष ने यह मुद्दा उठाया, सरकार फंसती हुई नजर आई और सत्ता पक्ष के ही एक विधायक जब बोलने लगे तो ऐसा लगा कि गड़बड़ी लंबे समय से चल रही है और अभी तक भी जारी है। सदन के अंदर एक व्हाट्सएप चैट का जिक्र हुआ। विपक्ष के नेता भूपेंद्र सिंह Hooda ने एक व्हाट्सएप चैट की चर्चा की, एक नंबर भी उन्होंने बताया। हम वो व्हाट्सएप चैट भी आपके सामने रखेंगे। हालांकि मुख्यमंत्री ने कहा कि हम अपने तरीके से इसकी जांच करेंगे, विपक्ष हमें बाध्य नहीं कर सकता। मुख्यमंत्री आज भी दावा कर रहे हैं सदन के अंदर कि उनकी सरकार में पर्ची खर्ची नहीं चलती, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले व्हाट्सएप चैट, हम ये नहीं कह रहे कि ये ऑथेंटिक है, लेकिन अगर सदन के अंदर इस व्हाट्सएप चैट की चर्चा हुई है तो उसी पर हम आपके साथ चर्चा करते हैं। उस चैट में क्या है, जो नंबर बताया गया, अगर गूगल पर ट्रू कॉलर पर उस नंबर को चेक करते हैं तो नाम आता है anil nagar एचसीएस। कौन शख्स आप जानते होंगे, जिनको पकड़ा गया, पैसे बरामद हुए, वो अफसर याद होगा, कुछ और लोगों को भी अब पकड़ा गया, उनका नंबर शो होता है, यानी कि उनके नंबर से ये व्हाट्सएप चैट है और उस नंबर से किसी को सर कहा जा रहा है। पांच करोड़ का जिक्र है, एक दो और नामों का जिक्र है, जांच तो बनती है। अब देखिए उस व्हाट्सएप में क्या कहा जा रहा है, जरा सुनिए। हेलो सर, मैं आपको लगातार कॉल कर रहा हूं। अगला जो बंदा है वो कहता है, हां अनिल, कुछ खास? जी सर, कुछ जरूरी है, अगर आप ऑफिस में हो तो क्या मैं कल आपसे मिल सकता हूं? नहीं अनिल, मैं बाहर हूं, कुछ जरूरी है तो मुझे केवल इसी मोड पर बताओ। सर, आपने जिन एचसीएस उम्मीदवारों के नाम दिए थे उन्हें लिस्ट में जोड़ दिया गया है। बहुत अच्छा, जो डेंटल उम्मीदवार भेजा था उसका क्या हुआ? सर नवीन मुझे कहां मिलने आएगा, मैं कर लूंगा। दूसरी ओर से दूसरे सदस्यों और सचिव की राय क्या है, क्या वो भी किसी के लिए कोशिश कर रहे हैं? नहीं सर, सदस्यों में कोई नहीं है, सिर्फ Neeraj ने जुडिशरी उम्मीदवार के लिए कोशिश की है। दूसरी ओर से फिर डेंटल और एचसीएस दोनों मामलों में पैसों का क्या रहा और सावधानी बरतना। चिंता मत करो सर, अश्विनी से कुल पांच करोड़ मिले हैं, जहां आप कहोगे वहां आपको भेज दूंगा।
ऐसी बातों का इस मैसेज में जिक्र मत करो, सावधानी बरतना। तो देख लिया आपने इस WhatsApp चैट को, सुन लिया कि दो लोगों के बीच में बातचीत हो रही है और उसमें मतलब एक तरफ जो बात कर रहा है उसका अनिल नाम सामने आ रहा है और दो और नामों का जिक्र हो रहा है, पांच करोड़ रुपए का भी जिक्र हो रहा है। एक नाम वही है जो anil nagar के साथ पकड़ा गया था, एक नाम और है। इस WhatsApp चैट को लेकर जांच तो बनती है और सवाल भी कई खड़े होते हैं और इसी को लेकर विपक्ष हमलावर था सरकार पर और विपक्ष सरकार से hpsc के चेयरमैन को हटाने की बात कर रहा था, लेकिन मुख्यमंत्री ने कहा कि जांच हमारे हिसाब से होगी, हम जिस एजेंसी से करवाना चाहें, विपक्ष के दबाव में ये कोई हम बाध्य नहीं है कि हम किससे जांच करवाएं। ये वाला मामला। सत्ता पक्ष के ही एक विधायक अभय सिंह यादव खड़े होकर बोले कि ये पहले से ही चीजें होती आ रही हैं, तो इसका मतलब क्या है, क्या अभी भी हो रही हैं? वहीं मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि पर्ची खर्ची नहीं चल रही है, यानी वो अभी भी दावा कर रहे हैं और सदन में उन्होंने ये बात बोली। उन्होंने कहा कि पहले की सरकारों में सरकारी नौकरी के लिए लोगों को किले बेचने पड़ते थे, महिलाओं को अपने गहने बेचने पड़ते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो यहां पर सवाल खड़ा होता है, जो अभी करोड़ों रुपए पकड़े गए एक अधिकारी और कुछ और लोगों से, वो पैसे कहां से आए? मुख्यमंत्री साहब, मतलब वो पैसे भी तो कहीं से आए होंगे जो लाखों रुपए का जिक्र था और परीक्षा पास करवाने के नाम पर लिए गए। फिर भी मुख्यमंत्री दावा कर रहे हैं कि उनकी सरकार में पर्ची खर्ची नहीं चलती। ये वाला मसला है दोस्तों, इस पर आपकी राय क्या है? सदन के अंदर यह मामला उठा है, सरकार कहीं ना कहीं बैकफुट पर दिखाई दी, लेकिन सरकार कह रही है कि वो अपनी ही एजेंसी से इसकी जांच करवाएगी। यानी जो विपक्ष की मांग है कि हाई कोर्ट के किसी सिटिंग जज से जांच करवाई जाए या सीबीआई से जांच करवाई जाए, सरकार उसको नहीं मान रही है। आपका क्या कुछ कहना है? आपने अपनी राय इस मसले पर कमेंट के माध्यम से लिखकर भेजना है। इस मसले को ज्यादा से ज्यादा आप लोगों ने शेयर करना है, तमाम लोग अपनी राय दे सकें। और अगर आप चाहते हैं कि सही अपडेट आप लोगों तक पहुंचे तो फिर आपने इस चैनल यानी The Masla को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो जरूर करना है, ताकि जो हमारी अगली वीडियो, अगला मसला होगा वो आप सब लोगों तक उसी समय पहुंच जाए। और ज्यादा खबरों के लिए the Masla dot com पर आप जाइए, वहां क्लिक कीजिए, दूसरी खबरें भी आपको पढ़ने को मिलेंगी। धन्यवाद, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राम राम।